omshanti. 9 जनवरी की ईश्वर में आप सबका स्वागत है। सेवा में स्नेह और सत्यता, इन दोनों का बैलेंस बहुत ज़रूरी है और इसी चीज़ के बारे में परमात्मा आज हमें सिखा रहे हैं कि कैसे हम सेवा में स्नेह और सत्यता की अथॉरिटी के बैलेंस द्वारा सफलतामूर्त भव, कि हम कैसे सफलता पा सकते हैं। दोनों चीज़ चाहिए, सिर्फ सत्यता नहीं, सत्यता और साथ में स्नेह। सत्यता है लेकिन सत्यता का अभिमान हो गया तो स्नेह नहीं दे पाएंगे। तो जैसे इस झूठ खंड में, जिसको परमात्मा कलयुग कहते हैं, इसको झूठ खंड कहते हैं, मैं ब्रह्मा बाप को सत्यता की अथॉरिटी का प्रत्यक्ष स्वरूप देखा। झूठ खंड है लेकिन ब्रह्मा बाप ने क्या किया, उनके पास में सत्यता थी, ज्ञान था उनके पास में, परमात्मा का दिया हुआ डायरेक्ट ज्ञान आदम के पास में था, है ना। और उन्होंने अपने आप को नम्र भी बनाया। उनके अथॉरिटी के बोल कभी अहंकार की भासना नहीं देंगे, है ना। ज्ञान आ गया, अभिमान भी अगर आ गया ज्ञान होने का, सत्य मुझे पता है, यही राइट है, तो स्नेह गायब हो जाता है और कहीं लोग रूठ के चले जाते हैं। अथॉरिटी के बोल में स्नेह समाया हुआ है। अगर अथॉरिटी के बोल है तो उसमें स्नेह समाया हुआ है, हम प्यार से समझाएंगे, रीजनिंग करेंगे उसमें। अथॉरिटी के बोल सिर्फ प्यारे नहीं, प्रभावशाली होते हैं और उनके ऊपर प्रभाव पड़ता है उसका। तो फॉलो फादर करो, स्नेह और अथॉरिटी, निर्माणता और महानता दोनों साथ साथ दिखाई दे। निर्माणता और महानता दोनों साथ साथ दिखाई दें, मतलब कि आप निर्माण भी हो और आप महान भी हो, तो आप हम्बल भी हो और आप महान कर्तव्य भी कर रहे हो। वर्तमान समय सेवा में इस बैलेंस को अंडरलाइन करो तो सफलतामूर्त बन जाएंगे। बहुत सारी आत्माएं स्नेह महसूस करना चाहती हैं परमात्मा का, लेकिन कहीं ना कहीं जब वो औरों से मिलती हैं, या तो उनको नीचा दिखाया जाता है, या तो फिर उनको दिखाया जाता है कि आप अज्ञानी हो, आप बुद्धू हो, आप भोंदू हो, आपको कुछ पता नहीं है, है ना, आप नालायक हो। तो ये चीज़ें समझाई जाती हैं, है ना। तो परमात्मा चाहते हैं कि कोई अगर हमारे पास में आए ज्ञान लेने के लिए तो उसको ये महसूस ना आए कि हम उसको नीचा दिखा रहे हैं, उसको कुछ पता नहीं है, वो अज्ञानी है, वो भोंदू है, वो बेवकूफ़ है। ये शब्द, ये भासना उनको ना आए, उनको भासना है स्नेह की, है ना। उनको अपलिफ्ट करना है, ना कि उनको नीचा दिखाना है। हाँ, परमात्मा ने हमें ज्ञान दिया है, सत्यता हमारे पास में है, लेकिन वो सत्यता ऐसा ना हो कि हमारे पास में ज्ञान हो और साथ साथ हमारे अंदर रावण भी जागृत हो गया हो, क्योंकि उस रावण के पास में ज्ञान था, रावण शिव भक्त भी था और साथ साथ में अभिमान भी था। तो हमें रावण नहीं बनना है, हमें परमात्मा का ब्राह्मण बनना है। रावण और ब्राह्मण में अंतर है। तो ये सेवा कैसे होगी, इसको और पहचानने के लिए, समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर जाएं और सिर्फ सेवा में ही नहीं, और चीज़ों में भी अगर आपके पास में ज्ञान है, कोई कला है, कोई विद्या है आपके पास में जो दुनियावी चीज़ों में है, तो उसमें भी अभिमान ना हो, तो फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। omshanti.